Hello friends, welcome to our YouTube channel 3dscreation. So आज की इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं 3D max के अंदर QUICK RENDER SETTING को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में अभी आप देखेंगे कि सबसे पहले तो हम QUICK RENDER SETTING के बारे में जानेंगे और अगर हम रेंडर को कौन-कौन सी ऐसी सेटिंग्स हैं जो सेटिंग को यूज़ करके हम रेंडर को और थोड़ा फास्ट भी कर सकते हैं और रेंडर को हल्का सा स्लो भी कर सकते हैं या मतलब उसकी क्वालिटी को और ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें हम इसी वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले अभी हमारे पास यहाँ पे एक स्टॉल जो है वो बना हुआ है, तो हमें अभी इसकी रेंडर सेटिंग करनी है। तो अभी आप देखेंगे कि ये यहाँ से नीचे जो है एरिया ये हमारा विजिबल नहीं होगा रेंडर में, क्योंकि यहाँ पे हमने VRAY प्लेन जो है वो लगा रखा है। VRAY प्लेन के कारण हमारा रेंडर जो है वो नीचे नहीं आएगा। अभी हम सबसे पहले जाएंगे यहाँ पे rendering में जाके रेंडर सेटअप पे जाएंगे। रेंडर सेटअप पे जाने के बाद हमारे पास यहाँ पे एक पॉपअप विंडो ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे हम सबसे पहले जितनी भी हमारी पुरानी रेंडर सेटिंग है वो सारी की सारी सेटिंग हम हटा देंगे। वो हटाएंगे कैसे, यहाँ पे हम रेंडर में जाएंगे, रेंडर्ड में यहाँ पे VRAY की जगह हम ले लेंगे एक बार स्कैन लाइन। तो जैसे हम स्कैन लाइन लेंगे तो हमारी रेंडर की सारी सेटिंग जो है वो फ्रेश हो गई। अब दोबारा से स्कैन लाइन की जगह हम वापस से VRAY, VRAY एडवांस ही लेंगे। तो उस पर जैसे हम क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे VRAY जो है वो सॉफ्टवेयर वाइज चेंज होता रहता है। जैसे 3D max का मेरा अभी जो ये वाला वर्जन है ये है 17, तो 17 में मैंने VRAY यूज़ कर रखा है VRAY एडवांस। हो सकता है आपका जो है VRAY नेक्स्ट हो, 2020 वर्जन है, 24 वर्जन है, 22 वर्जन है, जो भी आपका वर्जन है 3D max का उस अकॉर्डिंगली VRAY जो है वो थोड़ा बहुत चेंज होता रहता है। बाकी ऑलमोस्ट अगर सेटिंग की बात करें तो वो ऑलमोस्ट सिमिलर ही होती हैं। तो अभी यहाँ पे हमने रेंडर में जाके अपना VRAY सिलेक्ट कर दिया और यहाँ पे हम कॉमन टैब के अंदर रहेंगे और यहाँ से हम HDTV ही सिलेक्ट कर लेंगे। HDTV select करने के बाद इसका भी जो डायमेंशन है वो 1920 बाई 1080 आ रहा है। हम चाहें तो इसके खुद के भी डायमेंशन हम यहाँ पे डाल सकते हैं। तो अगर हमें खुद का कोई साइज़ डालना है तो उसके लिए हम यहाँ पे कस्टम पे जाएंगे। कस्टम पे जाने के बाद ये आपके सामने जो फ्रेम ओपन हो रहा है वो हो रहा है 640 का 480 का। तो इसकी जगह अगर हमें डालना है यहाँ पे 2500 और एंटर करेंगे और यहाँ से हम इसकी जो हाइट है वो हाइट हमें कितनी चाहिए वो हाइट भी हम डाल सकते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ से वापस जाएंगे HDTV में, HDTV में जाने के बाद यहीं से अगर आप इसको 2500 इसकी कॉल करोगे, एंटर करोगे तो वो बाय डिफ़ॉल्ट आपकी जो हाइट है वो आ जाएगी 1406। तो ये तो है हमारी कि जितना हमारा एरिया जो है वो रेंडर होगा, ये हमारा उतने एरिया के हिसाब से हमने यहाँ पे साइजेस डाल दिए। उसके बाद हम जाएंगे VRAY टैब में। VRAY टैब में जाने के बाद सबसे पहले हमारे यहाँ पे आता है इमेज सैम्पलर में टाइप जो आता है प्रोग्रेसिव और आता है बकेट। तो हम अभी जो है वो बकेट यूज़ करेंगे और यहाँ से हम अब इसको डिफ़ॉल्ट ही रहने देंगे। ये हमारा अभी एक QUICK RENDER SETTING के बारे में बता रहा हूँ। इसके बाद हम एक एडवांस सेटिंग जो है वो भी उसके लिए एक अलग से वीडियो आएगी जिसमें वो एडवांस सेटिंग के बारे में भी हम जानेंगे। तो सबसे पहले अभी हम यहाँ पे टाइप में हमने बकेट सेट कर दिया और बकेट सेट करने के बाद वहाँ पे से वापस से हम इमेज फ़िल्टर में गए और यहाँ पे आप वीरे ये वाला भी यूज़ कर सकते हो या वीरे बॉक्स भी यूज़ कर सकते हो आप। वैसे मैंने वीरे वाला ही यूज़ किया है। और अब यहाँ पे हमारे पास बकेट आ गया, बकेट इमेज सैम्पलर्स। तो इसमें मिनिमम बकेट और सॉरी मिनिमम सब डिविजन्स और मैक्स सब डिविजन्स का क्या फ़र्क होता है। अब अगर हम मैक्स सब डिविजन्स जो है वो मेरी 24 है, जितनी सब डिविजन्स को हम इंक्रीज करते जाएंगे उतनी हमारे सीन में जो है वो नॉइस नहीं आएगी, और जितने हम सीन में सब डिविजन्स को सब डिवीज़न की वैल्यू को डिक्रीज करते जाएंगे उतने हमारे सीन में जो है वो नॉइस और ज़्यादा क्रिएट हो जाएगी। तो अभी जो है मेरे मैक्स सब डिवीज़न 24 है, तो मैं इसको अभी 15 ही रखूंगा, और जितने आप इसकी वैल्यू को इंक्रीज करोगे उतना जो है आपका रेंडर जो है वो और ज़्यादा टाइम लेगा। तो मैं 15 की जगह इसको मैं 12 ही रखूंगा। 12 में क्या है कि हमने अभी जो बाय डिफॉल्ट आ रही है वो 24 आ रही है, हमने इसकी वैल्यू रखी है 12। और यहाँ से हमारा बकेट के विड्थ है कि जो आपका बकेट रेंडर होता है उसका साइज़ क्या है, तो अभी ये 48 है तो बाय डिफॉल्ट हम 48 ही रखेंगे। और यहाँ से हम नॉइस थ्रेशोल्ड को हम 0.01 ही रखेंगे। तो ये तो हो गए हमारे कुछ सेटिंग। अब इसके बाद नीचे आता है एक इन्वायरमेंट पे कि अब इसमें आप इन्वायरमेंट यूज़ कर रहे हैं या वीरे लाइट यूज़ कर रहे हैं, आपको दोनों में से कोई एक लाइट ही यूज़ करनी है। तो मैंने अभी यहाँ पे वीरे लाइट यूज़ करी है, तो मैं यहाँ पे इसको इन्वायरमेंट को यूज़ नहीं करूँगा। और यहाँ से मैं कलर मैपिंग पे गया और यहाँ पे मैं रिन हार्ड ही यूज़ करूँगा। और ये करने के बाद अब मैं गया वापस यहाँ पे जीआई में, ग्लोबल इल्यूमिनेशन पे। तो यहाँ पे हमारे पास दो इंजन होते हैं, एक होता है प्राइमरी इंजन और एक होता है सेकेंडरी इंजन। तो हम प्राइमरी इंजन की सेटिंग को ब्रूट फोर्स की जगह यहाँ पे कर देंगे इरेडियंस मैप, और सेकेंडरी इंजन को हम कर देंगे यहाँ पे लाइट कैच ही। अब हमारे पास ये दोनों इंजन की हमारी सेटिंग हो गई। उसके बाद हम नीचे जाएंगे इरेडियंस मैप पे, और यहाँ पे हमारा जो करंट प्रेजेंट है अभी हाई, हाई मतलब अभी जो रेंडर के जितने भी हमारे फ्रेम्स होते हैं वो हमें 3 से 4 बारी जो है वो रेंडर होते हैं, तब जाके हमारा जो क्वालिटी है वो हाई क्वालिटी के रेंडर निकलते हैं। तो इसको हम फास्ट में QUICK RENDER SETTING के लिए हम इसको लो पे भी कर देंगे, रेजोल्यूशन पे इतना खास फ़र्क नहीं पड़ेगा। और अगर आप इसको यहाँ पे लो पे कर रहे हैं और यहाँ से आप इसके इंटरपोलेशन सैंपल को इसको 20 की जगह 30 कर दो, और यहाँ से इसके सब डिविजन्स को भी हल्का सा इंक्रीज कर दो 50 की जगह 60, ताकि हमारी जो रेंडर की क्वालिटी है वो डाउन ना हो और हमारा रेंडर जो है वो फास्ट भी निकले। और यहाँ से हम लाइट कैच पे जाएंगे। लाइट कैच पे जाने के बाद ये हमारा सब डिवीजन है 1000, ये हमारा 1000 ही रहेगा। और उसके बाद हम जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ से फिर हमारे पास ये सेटिंग आ गई। सेटिंग में हमारे पास ये 4000 रहेगा, ये 4000, इसको हम कुछ नहीं करेंगे। और वहाँ से लास्ट में हमारे पास आता है रेंडर एलिमेंट, और इसके अंदर हमने वीरे डिनॉइजर जो है वो अप्लाई कर रखा है। और यहाँ से इसको हम ड्रॉप डाउन करेंगे और यहाँ से इसको इनेबल से हम एक्टिवेट भी कर लेंगे। तो ये तो थी हमारी वीरे की रेंडर सेटिंग जो कि हमने कंप्लीट कर दी है। तो अब एक बार हम छोटा सा एक रेंडर निकाल के देखेंगे अपने कैमरे पे, ताकि हमें क्लियर हो जाए कि हमारा जो रेंडर है वो किस टाइप का आ रहा है। अभी इसमें सिंपली हमने कुछ नहीं किया, शिफ्ट एल प्रेस करेंगे और हमें पता लग जाएगा कि हमने कहाँ कहाँ इसकी लाइट्स को प्लेस करा है। मैंने सिर्फ यहाँ पे इसको चारों साइड से इसकी लाइट करी है और एक टॉप से एक लाइट को लिया है, वीरे लाइट। अब मैं इसको शिफ्ट एल प्रेस करूँगा तो मेरी लाइट्स जो है वो हाइड हो जाएंगी।
और यहाँ से मैं अब कैमरे व्यू पे गया। कैमरे व्यू पे जाने के बाद अब अगर मैं इसको एक बार रेंडर करूँगा, शिफ्ट किया उसे, और यहाँ से मेरा जो है रेंडर जो है वो आप देखेंगे स्टार्ट हो चुका है। तो मेरा रेंडर जो है अब वो देखेंगे हम कितना टाइम लेता है रेंडर कंप्लीट होने में। इसमें क्या है, हमने 2500 पे रेंडर किया है, नहीं तो बाय डिफ़ॉल्ट लोग उसको 1920 पे भी रेंडर करते हैं। और यहाँ से अगर आप इसको क्लिक कर देंगे, ये हमारे माउस की सेटिंग होती है, आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे और आप जहाँ जहाँ अपना माउस को ड्रैग करेंगे वहाँ वहाँ जो है वो रेंडर हमारा होना स्टार्ट हो जाएगा उस उस एरिया पे। तो मैं इस वीडियो को तब तक के लिए पॉज कर देता हूँ। रेंडर जैसे ही कंप्लीट होगा तो मैं आप बारी वीडियो प्ले कर दूंगा। तो अब देखेंगे हमारा रेंडर जो है वो कंप्लीट हो चुका है। रेंडर देखने, आप रेंडर की क्वालिटी भी चेक कर सकते हैं। और यहाँ से मैं अब रेंडर टाइम की बात करूँ तो मेरा लास्ट जो रेंडर टाइम है वो एक मिनट सैंतीस सेकेंड लगे मुझे एक व्यू को रेंडर करने में। तो ये QUICK RENDER SETTING की वीडियो हमारी कंप्लीट हुई। तो इस वीडियो में इतना ही, हम बाकी अब मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।